स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम बात करें कि हरियाणा सरकार द्वारा अंबाला में 300 करोड़ रुपए का, अरे कहाँ गया, चल रहा है नहीं चल रहा बाबू, ये रहा, ओके, 300 करोड़ रुपए का एक स्मारक संग्रहालय बनाया जा रहा है। किनकी याद में बनाया जा रहा है और ये कब शुरू किया गया था, कौन बना रहा है, तो ये सारी बातें हम चर्चा करने वाले हैं इसी वीडियो के अंदर। अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था, वहाँ पर कहा यह जा रहा है कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था, एक्चुअल में जो शुरुआत थी वो हरियाणा के अंबाला में ही हुआ था। तो यहाँ पर जो गुमनाम जो नायक हैं उनकी वीरता को याद रखने के लिए यहाँ पर स्मारक संग्रहालय के मतलब ये बनाया जा रहा है। 2022 तक, 2022 तक ये बनकर तैयार हो जाएगा। अब तक 90% ये बन चुका है, 300 करोड़ रुपए इसके ऊपर लग चुके हैं, या फिर कहें कि इसके इतनी कीमत होने वाली है। और 22 एकड़ जमीन के ऊपर ये बन रहा है। इसको बनाने वाले जो हैं ये हैं रेणु, रेणु खन्ना, जिन्होंने अंबाला का जो गेट है, अंबाला गेट, छप्पर चिरी युद्ध, ये सब चीज़ें उन्होंने बनाई हुई हैं। वैसे 2010 में इसकी बात हुई थी कि भाई हाँ 2010 के अंदर हम इसे बनाएँगे, लेकिन उस वक्त 17 करोड़ रुपए की बात हुई थी कि हाँ 17 करोड़ रुपए में ये बनाया जाएगा, लेकिन वो बात वहीं रह गई थी। बाद में जब 2014 में बीजेपी गवर्नमेंट आई तो उन्होंने इस बात को आगे बढ़ाया और बढ़ाते हुए इसके लिए बजट 300 करोड़ रुपए कर दिया। और ख़ास बात यह कि जो अनिल विज हैं, जो राज्य गृह मंत्री हैं, उनका निर्वाचन क्षेत्र है अंबाला, तो विशेष तौर पे भैया बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है यहाँ पे। क्लियर। तो आज हम इस बहाने अठारह सौ सत्तावन में जो विद्रोह हुआ था उसके बारे में हम चर्चा कर लेंगे कि क्या हुआ था, कैसे हुआ था और कौन-कौन से विद्रोह के जो क्षेत्र थे उनके जो उनको लीड कौन कर रहा था, उनको दबाया किसने, क्या कारण थे कि भैया ये विद्रोह इतना ज़्यादा फैला और क्या कारण थे कि ये विफल हुआ। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। ओके, तो हम जान लेते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में छोटी-मोटी बातें। यह विद्रोह आपको पता है कि ब्रिटिश इंडिया कंपनी के खिलाफ मतलब बहुत सारे जो उस वक्त पहला विद्रोह माना गया था, लोग इकट्ठे हो गए थे। एक्चुअल में सिपाहियों ने इसका विद्रोह किया था, लेकिन आम जनता भी इनके साथ जुड़ गई थी। अब जब ये जब हुआ विद्रोह तो इसके बाद काफ़ी सारे आते हैं ना इतिहासकार कि हाँ ये विद्रोह पहला सैनिक विद्रोह था, या क्रिश्चियनिटी के विरोध, मतलब कि हिंदू और मुसलमान ने मिलकर ईसाई के खिलाफ ये विद्रोह कर दिया था। ये ब्रिटिश इतिहासकारों का कहना था। जैसे इन्होंने कहा कि ये सिपाही विद्रोह था, लेकिन हमारे जो इतिहासकार हैं, भारतीय इतिहासकारों ने कहा कि भारतीय विद्रोह, महान विद्रोह, ये भारतीय इतिहासकारों द्वारा कहा गया। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, भारतीय विद्रोह, स्वतंत्रता का पहला युद्ध, विनायक दामोदर सावरकर द्वारा ये बात बोली गई थी। क्लियर। अब यहाँ पर हरियाणा क्या कह रहा है, हरियाणा की बातें भी सुन लेते हैं। हरियाणा द्वारा ये कहा जा रहा है कि देखो विद्रोह का, अरे कहाँ है बाबू, ये रहा, हाँ, अरे भैया कहाँ गायब हो जाते हो, हमें तो बताओ, दिख ही नहीं रहा यार ये, हाँ।
विद्रोह का केंद्र। इतिहासकार जैसे कि एक केसी यादव है, नाम याद रखना है, केसी यादव के जो अठारह सौ सत्तावन का एक, इन्होंने एक बुक, बुक लिखी थी, हरियाणा में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, ये एक बुक लिखी थी। इनका कहना है कि जो वास्तविक जो शुरुआत है वो अंबाला में हुई थी अठारह सौ सत्तावन की, न कि मेरठ में, जैसे कि बातें हो रही हैं, लोकप्रिय है कि मेरठ में ये इसकी शुरुआत हुई थी। अपनी इस बुक के अंदर इन्होंने काफ़ी सारी प्रूफ भी दिए हैं कि हाँ ये हरियाणा के अंबाला से शुरू हुआ था। अब यहाँ पर जो प्रमुख जो नेता इसमें थे, राव तुला राव, गफूर अली, हर्षुख राय, धनु सिंह, नाहर सिंह, ये सभी जो थे हरियाणा के विद्रोह में महत्वपूर्ण नेता थे। और जो यहाँ पर इसके बाद क्या होता है, युद्ध काफ़ी सारे लड़े गए थे किसानों के द्वारा, यहाँ पर युद्ध हुए थे जो किसानों ने मतलब ब्रिटिश सेना को हराया था। इसके अलावा जो हरियाणा में ही है ये सिरसा, सोनीपत, रोहतक, हिसार, यहाँ पर भी युद्ध लड़े गए थे। और सिरसा में चोरमार एक प्रसिद्ध युद्ध लड़ा गया था। खैर इसके बारे में हम बात करेंगे। ये हरियाणा का नक्शा है आपके सामने कि यहाँ पर हिमाचल प्रदेश है, यहाँ ये रहा अम्बाला, इस साइड यहाँ पर पंजाब है, यहाँ राजस्थान है, ये उत्तर प्रदेश है। तो ये एक नक्शा आप देख भी लीजिए, क्लियर। अब विद्रोह के कारण जान लेते हैं। देखिए पहला तो एक राजनीतिक कारण था। राजनीतिक कारण बोले तो अंग्रेजों की एक नीति थी विस्तारवादी नीति। विस्तारवादी बोले तो अपना क्षेत्र बढ़ाओ भैया, दूसरे के क्षेत्र पे कब्जा करो, ये उनकी नीति थी। तो अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ तो उस वक्त अंग्रेजों की नीति थी, और एक ये नीति थी व्यपगत, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स कहा जाता है इसको। मतलब कि इसका मतलब था कि किसी राज्य, मतलब किसी एक उस वक्त कहें कि वो राज्य मान लेते हैं, यहाँ पर अगर यहाँ पर आ, किसी राजा, राजा का बेटा नहीं हुआ है तो वहाँ ये अंग्रेज आकर उस राज्य को हड़प लेते थे। व्यपगत का सिद्धांत कहा जाता है, इंग्लिश में डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स कहा जाता है इसको। तो यहाँ वो गोद नहीं ले सकते थे, तो इस करके झांसी की रानी ने इनका विरोध किया था। तो ये चीज़ याद होगी आप लोगों को। तो बड़ी संख्या में जैसे कि भारतीय शासकों और प्रमुखों को बहुत ज़्यादा हटाया गया था, तो वहाँ पर जो सत्तारूढ़ परिवार था उनके अंदर भय था कि यार हमें ना हटा दें ये, एक तो ये कारण बन के आ रहा था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है व्यपगत यानी डॉक्टर लेप्स, मतलब कि इसके अकॉर्डिंग जो अंग्रेज थे वो किसी भी शासक के पास जाते कहते तुम्हारा बेटा नहीं है, अपना शासन मेरे हवाले कर दो, क्लियर। अब यहाँ पर क्या हुआ, इस, इसके चलते इन्होंने काफ़ी सारे जो डलहौजी था इसने काफ़ी सारे अपने हिस्से में ले लिए थे, जैसे कि सतारा 1848 में, जैतपुर, संबलपुर अठारह सौ उनचास ईस्वी में, बघाट 1850 में, उदयपुर अठारह सौ बावन में, झांसी अठारह सौ तिरपन में, नागपुर अठारह सौ चौवन में, इन राज्यों को अपने अधीन ले लिया था। अब सामाजिक और धार्मिक कारण भी थे। देखिए एक तो एक ये कारण हो गया राजनीतिक, एक सामाजिक कारण और धार्मिक कारण क्या थे।
देखिए, एक ये चीज़ थी कि पश्चिमी सभ्यता हावी हो रही थी और इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा हमारे देश के अंदर उस वक्त इसको चिंतित थी ये लेकर कि अगर पश्चिमी सभ्यता आ गई तो शिक्षा बर्बाद हो जाएगी यहाँ पे। अब जैसे कि कुछ प्रथाएँ चली आ रही थी, सती प्रथा, कन्या भ्रूण हत्या, इन जैसे प्रथाओं का अंत कर दिया गया था, विधवा पुनर्विवाह कर दिया गया था, इसको वैध कर दिया गया था। तो एक यहाँ पर उस वक्त इसको सही मानने वाले जो लोग थे वो इनको लगा कि हमारी सभ्यता को खतरा आ गया, तो यहाँ पर एक ये कारण हो गया। और शिक्षा में जो थे पश्चिमी तौर तरीके आ रहे थे, जिस करके हिंदू और मुसलमान के जो रूढ़िवादी नेता थे वो उनको लगा कि यार ये तो हमें सीधे तौर पे चुनौती दे रहे हैं, हमारी शिक्षा बर्बाद हो जाएगी यहाँ पर। तो एक ये हो गया। आर्थिक कारण भी थे। आर्थिक कारण ये थे कि जो किसान थे, जमींदार थे, उनके भैया भूमि के ऊपर भैया बहुत ज़्यादा टैक्स लगा दिया गया। अब जिसके चलते जो उनकी पीढ़ियों की जो यानी पूर्वजों की जो ज़मीनें थी उनके हाथ से निकल गई थी। और जो सिपाही थे जो इन किसान वर्ग से आते थे, अपने परिवार को छोड़कर ये यहाँ पर आए हुए थे, तो इनको ये फील होने लगा कि किसानों की जो शिकायतें हैं वो काफ़ी ज़्यादा इनको प्रभावित कर रही थी। और इंग्लैंड में एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इंग्लैंड में जो उस वक्त औद्योगिक क्रांति चल रही थी, तो वहाँ पर क्या हुआ कि ब्रिटिश जो ये यहाँ से कच्चा माल ले जाते थे ब्रिटिश वाले, कि भाई यहाँ से लेके गए और वहाँ पर मशीनें थी, मशीनों से उन्होंने जल्दी से कपड़ा बनाया और यहाँ पर आके भारत में बेच दिया, जिससे भारत के जो हाथ से जो कपड़ा बनाया जा रहा था उसको भारी मात्रा में नुकसान हुआ, या फिर कहें कि वो एकदम खत्म होने के कगार पे आया। एक वक्त था कि ब्रिटिश ये जो थे यूरोपियन थे, भारत का, भारत के द्वारा हाथों से सिला हुआ कपड़ा पहनने में बड़ा गर्व महसूस किया करते थे, लेकिन अब उसको खत्म कर दिया था इन्होंने। तो एक ये चीज़ था। सैन्य कारण, सैन्य कारण में ये था कि भैया देखो अठारह सौ सत्तावन में जो ये जो ब्रिटिश जो सैनिक थे, यहाँ पर भारतीयों की संख्या जो थी वो 87% थी, यानी 100 जो लोग थे 100 में से 87 तो, तो भारतीय थे, लेकिन उनको दर्जा कभी सही इज्जत वाला मिला ही नहीं, दुर्व्यवहार उनके साथ किया गया। एक भारतीय अगर उसी रैंक पे है, अगर भारतीय यहाँ पर और एक यूरोपियन भी इसी रैंक पे है, तो यूरोपियन वाले को ज़्यादा पगार दी जाती थी। और इनको भारतीय वालों को अपने घर से ज़्यादा जानबूझकर इनको दूर घर दूर भेजने की मतलब कहा जाता है कि आपको दूर जाना पड़ेगा काम करने के लिए। और 1856 में लॉर्ड कैनिंग ने एक नया कानून भी निकाल लिया। कानून यह था सामान्य सेवा भर्ती अधिनियम 1856। इसमें यह कहा गया कि अगर आपको कंपनी कहेगी आपको जॉब करने के लिए समुद्र पे जाना पड़ेगा तो आपको जाना पड़ेगा वहां पे। तो ये हो गया। और सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट कारण क्या था अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का, चर्बी वाले कारतूस की घटना को लेकर शुरू हुआ था। एक अफवाह ये फैल गई कि जो, जो वहां के जो राइफल थी, एनफील्ड जो राइफल थी, उनमें, अरे भैया कहाँ गायब हो गए ये रे, हाँ, एक जो एनफील्ड जो राइफल थी उसमें कारतूसों में गाय और सुअर की चर्बी का उपयोग किया जा रहा है। क्योंकि देखो कारतूस में जो वो, अ, मतलब राइफल में जो कारतूस डालनी पड़ती थी, लोड करनी पड़ती थी, तो इनको मुंह से छीलना पड़ता था। अब जो मुंह से छीलना पड़ता था तो हिंदू और मुस्लिम इन दोनों को लगा कि ये तो हमारा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा यहाँ पर, तो इसका इस्तेमाल वो कैसे करेंगे। तो एक सबसे बड़ा रीजन ये माना गया। क्लियर। अब यहाँ पर जब विद्रोह हुआ तो विद्रोह के कारण अब देख लीजिए, विद्रोह के स्थान यहाँ पर हैं, भारतीय नेता जिनको इनको लीड कर रहे थे और जिन्होंने इन विद्रोह को दबाया, देख लेते हैं। दिल्ली में जो थे, तो दिल्ली में जो इनको लीड कर रहे थे बहादुर शाह द्वितीय थे और इस विद्रोह को दबाने वाले थे जॉन निकोलसन। लखनऊ में बेगम हजरत महल और यहाँ पर इसको दबाने वाले थे हेनरी लॉरेंस। कानपुर में नाना साहेब थे और इनको दबाने वाले थे सर कॉलिन कैंपबेल। झांसी और ग्वालियर में लक्ष्मीबाई और तांत्या टोपे। इनको जमाने वाले, इनको दबाने वाले थे जनरल ह्यूग रोज। बरेली में खान खान बहादुर खान, सर कॉलिन कैंपबेल इनको दबाया। क्लियर, इसमें ध्यान रखना नहीं, ये दोनों ही है, सेम है, ठीक है। इलाहाबाद और बनारस में मौलवी लियाकत अली, कर्नल ऑनसेल ने इसको दबाया। फिर बिहार में कुंवर सिंह थे, विलियम टेलर ने इसको दबाया। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, कहाँ पर क्या हुआ, कौन इसको लीड कर रहा था, तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। अब क्यों फेल हो गया इसको भी जान लेते हैं। देखो इसका सीमित प्रभाव था, लोगों ने, बहुत कम लोगों ने इसका साथ मतलब दिया ही नहीं। अब क्या हुआ, बड़ी बड़ी रियासतें होगी जैसे हैदराबाद, मैसूर, त्रावणकोर, कश्मीर और राजपुताना, इस विद्रोह में शामिल ही नहीं हुए। दक्षिण प्रांतों ने तो भैया इसमें भाग ही नहीं लिया। प्रभावी नेताओं का एक तो यहाँ पर कोई प्रभाव प्रभाव वाला, मतलब जिसका मतलब लोग उसकी बात सुने, वो एक ऐसा नेतृत्व तो नहीं हो पाया इसमें। हालाँकि नेता थे, नाना साहेब थे, तांत्या टोपे थे, रानी लक्ष्मीबाई थे, और भी बहादुर नेता थे, लेकिन एक समग्र रूप से एक लीड कर पाए इस आंदोलन को, तो वो चीज़ नहीं हो पाई यहाँ पर। संसाधनों की कमी थी बाहर, मतलब विद्रोहियों के पास जो विद्रोह कर रहे थे। जैसे अंग्रेजों के पास तो भैया वो ऑलरेडी सत्ताधारी थे, तो उनके पास तो रेल थी, डाक तार थे, परिवहन थे, संचार थे, पैसे का अभाव नहीं था। लेकिन जो विद्रोह कर रहे थे उनके पास हथियारों के और धन की तो कमी थी। और जो यहाँ पर जो पढ़े लिखे जो लोग थे, अंग्रेजी शिक्षा प्राप्त मध्यम वर्ग थे, बंगाल के जो अमीर व्यापारी थे, उन्होंने इस विद्रोह को दबाने में अंग्रेजों की मदद कर डाली थी। एक तो ये हो गया। अब परिणाम क्या निकला? परिणाम ये निकला कि जब ये अंत हो गया अठारह सौ सत्तावन में, तो एक आधुनिक भारत का इतिहास, मतलब एक आधुनिक भारत की शुरुआत होती है यहाँ पे, इतिहास शुरू होता है यहाँ से। क्या होता है कि लॉर्ड कैनिंग ने घोषणा कर दी कि भारतीय प्रशासन अब कंपनी का रूल समाप्त होकर महारानी विक्टोरिया यानी ब्रिटिश संसद के अधीन जाता है। अब यहाँ पर बात ये बोली गई कि अब अंग्रेज जो हैं वो ध्यान रखेंगे कि भारत के लोगों जो धर्म और उसमें रीति रिवाजों में वो कोई भी अपनी टांग नहीं अड़ाएँगे, सीधी सी बात है। क्या क्या परिवर्तन किए गए प्रशासनिक में? परिवर्तन ये किए गए कि भारतीय शासकों को भी अधिकारी की मान्यता दे दी गई थी। और ये जो नीति थी कि भैया अगर किसी का बेटा नहीं हुआ है हम उसका राज्य हड़प लेंगे, वो भी खत्म कर दिया गया। अब यहाँ पर वो अपने पुत्र मतलब नहीं होता था तो वो गोद भी ले सकते थे, ये छूट उनको दे दी गई थी। अब यहाँ पर वायसराय का ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि गवर्नर जनरल के पद को वायसराय के रूप में बदल दिया गया था, बात सेम ही थी, ठीक है। सैन्य पुनर्गठन, अब यहाँ पर क्या हुआ कि अब यहाँ भारतीयों की भारतीयों की संख्या कम कर दी गई, मतलब यहाँ पर सेना के अंदर डर हो गया था ना इनको, डर लगने लग गया था। ये सेना कम करने के बाद, लेकिन शस्त्रागार पे तो भैया पूर्ण, मतलब कि जहाँ पर हथियार रखे जाते थे वहाँ पर तो भैया पूर्ण रूप से अंग्रेजों का ही कब्जा रखा था, कहते कोई भरोसा नहीं है, हमको मार मूर देंगे ये। तो यहाँ पर बंगाल की सेना में तो भैया ये प्रभुत्व को समाप्त करने के लिए योजना बनाई गई थी कि हाँ यूरोपियन यानी जो ब्रिटिश जो है वो अपनी सेना यहाँ पर बढ़ाएँ और भारतीयों की सेना को मतलब कम करें, भारतीय लोगों को कम करें। तो ये रीज़न थे। तो ये आज आपने सीखा है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कैसे हुआ, कहाँ हुआ और क्या कारण थे इसको फेल होने के, आ, कैसे कैसे इसको लीड किया गया और हरियाणा में इसको याद करने के लिए 300 करोड़ रुपए का एक स्मारक बनाया जा रहा है, या फिर कहें कि 2022 में वो मार्च 2022 में बन के तैयार हो जाएगा 300 करोड़ रुपए में 22 एकड़ ज़मीन पे। तो ये सारी चीज़ें थी। तो बस आज के लिए इतना ही था। इस वीडियो से रिलेटेड आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। फेसबुक ग्रुप का, फेसबुक पेज का सब कुछ है, आपको लिखने की भी जरूरत नहीं है। ये सारी चीज़ें, सारी कंटेंट जो है वो आपको लिखा लिखाया मिल जाएगा वहाँ पर। तो बस करना क्या है, इतनी मेहनत करनी है कि भैया ये जो वीडियो है इसको लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो भैया क्या करो, शेयर कर दो, किसको, वीडियो को भी और चैनल को भी। Thank you for watching this video.